तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम आपको कक्षा छः की English का lesson 3 का हिंदी अर्थ समझाने वाले हैं। तो यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा बटन को दबा लेना। आज का जो लेसन है बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही इम्पोर्टेंट भी है जीवन में ऐसे अध्याय पढ़ने के लिए। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हम यहाँ पर दो लाइनें पढ़ लेते हैं और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो यहाँ पर the King and The Spider जो स्टोरी है आज की, इसमें एक राजा है और एक मकड़ी है। तो दोनों के बीच क्या संबंध है, क्या बातें होती हैं, चलिए देखते हैं। टिस अ लेसन, टिस का मतलब होता है दिस इज, <clears throat> दिस इज, ठीक है। तो 'tis a lesson you should heed, यह जो लेसन है इस लेसन से आपको सीखना चाहिए, कुछ बातें सीखनी चाहिए। ट्राई अगेन, फिर से प्रयास करो। क्या सीखना है? ट्राई अगेन, फिर से प्रयास करो। कैसे? If at first you don't succeed try again, यदि पहली बार, एट फर्स्ट, यदि पहली बार में आपको सफलता नहीं मिलती है तो फिर से प्रयास करो। ठीक है, तो चलिए फिर और आगे इसको पढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए एक राजा है और एक स्पाइडर है। यहाँ पर मैं दिखाता हूँ, एक ही राजा है हमारा और एक ही स्पाइडर है। ठीक है, स्पाइडर का मतलब होता है मकड़ी। यहाँ से हमारा अध्याय शुरू होता है। तो चलिए देखते हैं इसको। वंस अपॉन अ टाइम, एक बार की बात है। वंस अपॉन अ टाइम, किसी समय, देयर वाज अ King, एक राजा रहता था। He had fought many battles and won. He had fought, उसने बहुत सी लड़ाइयाँ लड़ी। बाटल में युद्ध, राजा महाराजाओं के समय में लड़ाइयाँ अक्सर हुआ करती थीं। एक राज्य दूसरे राज्य के बीच में लड़ाइयाँ चलती ही रहती थीं। तो एंड जो राजा था तो उसने बहुत सी लड़ाइयाँ लड़ी और जीता भी, युद्ध को जीता भी। ही वाज अ वाइज, वह बुद्धिमान था, ब्रेव, बहादुर भी था, एंड काइंड रूलर, और बहुत ही दयालु शासक था। यानी कि वह बुद्धिमान भी था, बहादुर भी था और बहुत ही दयालु शासक था। उसे अपनी यानी कि बुद्धिमत्ता का, बहादुरी का घमंड नहीं था, अच्छा राजा था। पीपल यानी कि लोग, were very happy in his kingdom, जो उसके राज्य में लोग रहते थे, पीपल जो लोग रहते थे उसके राज्य में बहुत खुश थे, वेरी हैप्पी, बहुत खुश थे। ठीक है। Once a neighbouring king attacked his country, तो एक बार नेबरिंग King, पड़ोसी राज्य ने अटैक्ड हिज कंट्री, उसके देश में आक्रमण कर दिया। उसके देश में आक्रमण करना होता है बिना बताए लड़ाई स्टार्ट कर देना, उसे कहते हैं आक्रमण। तो luck did not favour him this time. लेकिन देखिए जो राजा था हमेशा लड़ाइयों में विजय पाता था, जीतता था, लेकिन जब अचानक से उस पर वार हो गया तो लक यानी भाग्य did not favour him this time, इस बार भाग्य ने उसका साथ नहीं दिया। Many of his soldiers were killed, उसके बहुत से योद्धाओं में यानी कि उसके बहुत से योद्धा मारे गए। मैनी ऑफ हिज सोल्जर्स, बहुत से योद्धा उनके मारे गए, ठीक है, were killed and others ran away to save their life, और जो भी बचे थे वो क्या हुए, अपने जीवन को बचाने के लिए यानी कि खुद को बचाने के लिए अपनी ज़िंदगी बचाकर भाग गए, ठीक है, अपने आप को बचाते हुए चले गए। The king himself had to hide in a cave, जो राजा था राजा को खुद छिपकर यानी कि भागना पड़ा और एक गुफा में, इन अ केव की एक गुफा में छिप गया। जो राजा था देखिए ऐसी स्थिति आ गई कि जो राजा कभी किसी युद्ध में हारता नहीं था, आज उसको और उसके सैनिकों को अपनी जान बचाकर भागना पड़ा, ठीक है। और वो राजा अपनी जान बचाकर भागा जब, तो कहाँ पर छिप गया, एक केव में छिप गया, टू, ठीक है। फिर यहाँ से केव का मतलब गुफा होती है। यहाँ पर देखो एक राजा है और किसी गुफा में बैठा हुआ है ये, और यहाँ पर एक मकड़ी का जाल लगा हुआ है, मकड़ी है। तो he was very sad and worried on day, one day he saw a spider going up the wall. तो देखिए जो राजा था वह बहुत ही, ही वाज वेरी सैड, अब बहुत उदास था और चिंतित था। भाई चिंता तो होगी ही, उसके इतने सारे योद्धा मारे गए, उदास भी था। <clears throat> वन डे ही सा, एक दिन वन डे ही सा, उसने देखा a spider going up the wall, एक ल-, ए, मकड़ी जो है यहाँ पर नीचे थी, कहाँ थी, नीचे थी, नीचे से ऊपर की ओर चढ़ रही है, ठीक है, नीचे से ऊपर की ओर चढ़ रही है, उसने राजा ने देखा। यहाँ से it climbed a bit a little but slipped and fell down. हुआ क्या कि जब राजा देख रहा था उसे, देखो ये चढ़ रही है ना, तो इट क्लाइम्ड अ लिटिल, वह थोड़ी सी चढ़ी, बट स्लिप्ड लेकिन फिसल गई, एंड फेल डाउन और नीचे गिर गई। मतलब वो जो, ए, मकड़ी थी थोड़ी सी चढ़ी फिर फिसल गई और नीचे गिर गई। इट ट्राइड अगेन, उसने दोबारा कोशिश की, ट्राई का मतलब होता है कोशिश करना, अगेन यानी दोबारा, एंड फेल अगेन और फिर से गिर गई। एक बार गिरी फिर दोबारा उसने प्रयास किया फिर से गिर गई। The spider not give up, और ऐसे ही उसने तीन चार बार किया, यानी कि मकड़ी तीन चार बार गिरी और वो उसने हार नहीं माना। गिव अप का मतलब होता है हार मान जाना। तो the spider not did not give up, spider ने हार नहीं मानी। इट केप्ट ऑन ट्राइंग, और यह बार बार क्रिया चलती रही, यानी कि वह बार बार चढ़ती रही, फिर फिसल कर गिरती, फिर चढ़ी, फिर फिसल कर गिर जाती, तो इस तरह से वो बार बार करती रही। एंड स्टिल केप्ट फॉलिंग, और अभी भी वह बार बार गिर ही रही थी। दिस हैपन्ड मैनी टाइम, जो ये घटना हुई तो जो राजा देख रहा था वह मकड़ी कई बार गिरी। दिस हैपन्ड, यह कई बार हुआ, मैनी टाइम्स, ठीक है, मैनी टाइम्स, यह कई बार हुआ। At last The Spider succeeded in climbing the wall, लेकिन आखिरी में वह मकड़ी दीवार पर चढ़ने में सफल हो गई, ठीक है। At the last spider, at at last The Spider succeeded in, सफल हो गई, क्लाइंबिंग चढ़ने में, द वॉल, वॉल पर चढ़ने में सफल हो गई, ठीक है। तो the King, अब यहाँ पर जो राजा था अकेले था। The king said to himself, राजा ने अपने आप से कहा, इफ़ दिस स्पाइडर, यदि यह मकड़ी, अ स्मॉल इंसेक्ट, एक छोटा सा कीड़ा, राजा खुद से कहते हैं कि इफ़ दिस स्पाइडर, यदि एक मकड़ी, इफ़ अ स्मॉल इंसेक्ट, एक छोटा सा कीड़ा, can succeed in climbing the wall by trying again and again, यदि एक छोटा सा कीड़ा मकड़ी सफल हो सकती है बार बार चढ़ने में, यानी कि बार बार प्रयास करने में सफल हो सकती है, आखिर में उसने बार बार प्रयास किया फिर आखिर में सफल हो गई। Why can't I defeat my enemies, तो मैं क्यों अपने शत्रुओं को हरा नहीं सकता, मुझे भी एक बार फिर से प्रयास करना चाहिए, क्योंकि मैं हमेशा जीतने वाला राजा था। तो जब अचानक से उसके ऊपर हमला हो गया तो वह अपना आत्मविश्वास उसने खो दिया, अचानक से वह भी डर गया थोड़ी देर के लिए। लेकिन जब उसने ये घटना देखी तो उसके अंदर फिर से साहस आ गया, हिम्मत आ गई, जुनून आ गया, और उसने कहा कि जब ये कीड़ा, एक छोटा सा इंसेक्ट, हार नहीं मानी इसने, और इसने यानी कि जब तक हार नहीं मानी जब तक वह पूरा सफल हो नहीं गया, जब तक दीवार में चढ़ नहीं गया, तो भला मैं एक इंसान होकर कैसे हार मान सकता हूँ। तो फिर राजा ने खुद से यह कहा, the king got his confidence back, और जो राजा था उसका जो विश्वास था फिर से वापस आ गया। ही यूनाइटेड हिज सोल्जर्स, और उसने अपने सैनिकों को फिर से वापस इकट्ठा जोड़ा। जो भाग गए थे तो भाग गए थे, है ना, लेकिन जो उसके आसपास थे और जो मारे जा चुके थे उनकी तो बात ही ख़त्म, जो बचकर भाग गए थे कुछ दूर, ठीक है। तो उसने फिर से प्रयास किया, फिर से सभी को जोड़ा और उनको हिम्मत दिलाया। वंस अगेन फिर से, एंड अटैक्ड हिज एनिमी, और फिर से अपने शत्रुओं पर हमला किया, अपने सैनिकों के साथ, अपने साथियों के साथ जो भी थे उन सभी को लेकर के उसने फिर से हमला किया। The battle continued for many days, और जो युद्ध था इस बार वो अंदर से टूटे हुए नहीं लड़ रहे थे। इस बार वो अपने अंदर पूरे जुनून के साथ, पूरी ताकत के साथ, भरोसे के साथ लड़ रहे थे युद्ध को। तो यह युद्ध बहुत दिनों तक चला। This battle the battle continued for many days. यह युद्ध जो था बहुत दिनों तक चला। And he finally defeated his enemies. और खुशी की बात यह है कि आखिरकार बाद में राजा भी जीत गया। जो घटना यानी कि जो मकड़ी की घटना से इंस्पायर्ड था राजा, जो गुफा में लुका हुआ था, ये राजा भी अपने शत्रु को सफल यानी कि सफलतापूर्वक अपने शत्रु को हरा दिया इसने, ठीक है, मेहनत करके यानी कि प्रयास करके बार बार और अंदर से हिम्मत करके, हिम्मत हारा नहीं, ठीक है। तो इस चैप्टर से हमें यही सीखने को मिलता है कि try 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 till you succeed. बार बार प्रयास करते रहो, करते रहो प्रयास, जब तक कि सफल सफलता मिल नहीं जाती, जब तक तुम सफल हो नहीं जाते हो अपने मंजिल को पाने में। कोई यदि आपने टारगेट बनाया है, कोई आपने दृढ़ संकल्प किया है कोई चीज़ पाने के लिए, और यदि आप एक बार में हिम्मत हार जाते हैं तो यह अध्याय हमें सिखाता है, यह लेसन हमें सिखाता है कि हमें थोड़ी ही देर में या फिर एक दो बार हारने के बाद हमें कोई भी काम करने को छोड़ना नहीं चाहिए। यानी कि अगर हमें किसी काम में सफलता नहीं मिलती है एक बार में, दो बार में, तीन बार में, तो हमें बार बार प्रयास करना चाहिए और अच्छे से करना चाहिए, अपनी गलतियों को सुधार करके। यानी कि एक बार जो गलती की है उसे दोबारा करें, उन गलतियों को सुधारते हुए हमें एक बार फिर से प्रयास करना चाहिए और इस बार हम पक्का सफल हो जाएंगे। तो इस लेसन में हमें यही चीज़ सीखने को मिलती है। तो लेसन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और अगला वीडियो देखने के लिए यानी कि लेसन फोर भी हम जल्दी ही अपने चैनल में लाने वाले, तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।